नमस्कार दोस्तों, Concept King में आपका स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में हम चैप्टर नंबर फोर को डिस्कस करेंगे, इसकी थ्योरी को डिस्कस करेंगे। हमने पिछले वीडियो में फर्स्ट, सेकंड और थर्ड चैप्टर को कंप्लीट किया है और इनके एमसीक्यू को भी सोल्व किया था। आज इस वीडियो में हम फोर्थ चैप्टर को देखेंगे। बहुत ही सिंपल सा चैप्टर है, छोटा सा। इसमें हमें आंतरिक निरीक्षण समझना है, आंतरिक अंकेक्षण को समझना है एवं आंतरिक नियंत्रण को समझना है। तो ये तीन वर्ड्स को हमें डिस्कस करना है और इसके बाद फिर दोस्तों हम नेक्स्ट चैप्टर को लेंगे, चैप्टर नंबर फाइव को लेंगे, इसको कंप्लीट करेंगे। और इसमें चौदह चैप्टर हैं ऑडिटिंग में, इनको डिस्कस बारी बारी से हम करते रहेंगे। तो आज फोर्थ चैप्टर स्टार्ट करते हैं। बहुत ही छोटा सा चैप्टर है, इनके अर्थ को हमें समझना है कि, कि क्या होता है इंटरनल चेक, इंटरनल ऑडिट और इंटरनल कंट्रोल। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इस पीडीएफ को दोस्तों मैं अपने टेलीग्राम चैनल में अपलोड कर दूंगा, वहां जाकर आप इसको पढ़ सकते हैं। आज थोड़ी वीडियो इस पीडीएफ को मैंने रंगीन बनाने की कोशिश की है, मैंने हाईलाइट किया है कहीं कहीं जहाँ जहाँ आपको ज़्यादा ध्यान देना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि आंतरिक निरीक्षण क्या होता है। हमको इसको समझना है, चैप्टर फोर्थ है। और आंतरिक निरीक्षण क्या होता है, आंतरिक अंकेक्षण क्या होता है और आंतरिक नियंत्रण क्या होता है। आप वर्ड से समझ ही रहे होंगे कि इंटरनल मामला है कुछ, आंतरिक इंटरनल, इंटरनल संस्था के अंदर का मामला है कुछ। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, ये है आंतरिक निरीक्षण का अर्थ एवं परिभाषा, meaning and definition of internal check. आंतरिक निरीक्षण से आशय एक ऐसी व्यवस्था से है जिसके अंतर्गत संस्था के हिसाब किताब का भार अर्थात लेखांकन व्यवस्था को कार्यालय कर्मचारियों में इस प्रकार विभाजित किया जाता है ताकि प्रत्येक कर्मचारी के कार्य की जांच स्वतंत्र रूप से दूसरे कर्मचारी द्वारा की जा सके। कहने का मतलब ये है कि आंतरिक निरीक्षण एक ऐसी प्रणाली है जिसमें हम क्या करते हैं कि कर्मचारियों के मध्य उनके काम का विभाजन करते हैं ताकि बाद में इंडिविजुअल हम एक दूसरे कर्मचारी की जांच कर सकें, उनके कार्य को चेक कर सकें कहीं उन्होंने त्रुटि तो नहीं कही है। तो इसको आंतरिक निरीक्षण बोलते हैं। आप फिर से पढ़िए और समझने की कोशिश कीजिए क्या लिखा है कि आंतरिक निरीक्षण से आशय एक ऐसी व्यवस्था से है जिसके अंतर्गत संस्था के हिसाब किताब का भार, यानी कि संस्था के जो अकाउंटिंग है, लेखांकन है, उस लेखांकन व्यवस्था को कार्यालय कर्मचारियों में, जो कार्यालय है उसके ही एम्प्लॉय में इस प्रकार विभाजित किया जाता है ताकि प्रत्येक कर्मचारी के कार्य की जांच स्वतंत्र रूप से दूसरे कर्मचारी द्वारा की जा सके। कहने का मतलब ये है जो कार्यालय के जितने भी कर्मचारी हैं उनके मध्य में हमें कार्य का विभाजन करना है, ठीक है। तो इससे क्या बेनिफिट होगा? इससे बेनिफिट ये होगा, सपोज कीजिए कोई ए कर्मचारी है और बी कर्मचारी है, ए को हमने कुछ काम दिया और बी को भी कुछ काम दिया, तो ए के कार्य की जांच बी द्वारा भी चेक की जा सके, तो इसको हम आंतरिक निरीक्षण प्रणाली बोलते हैं। चलिए नेक्स्ट पढ़ते हैं, आप समझ ही गए होंगे, आप खुद भी पढ़ेंगे तो समझ जाएंगे। बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में मैंने ये पीडीएफ बनाई है। चलिए, इसके अंतर्गत किसी एक कर्मचारी को किसी एक व्यवहार के प्रारंभ से लेकर अंत तक की जाने वाली समस्त प्रविष्टियों का अधिकार नहीं दिया जाता। कहने का मतलब यही है कि कोई भी कार्य से पूर्णतः नहीं दिया जाएगा, कुछ हिस्सा ए को दिया जाएगा, कुछ हिस्सा बी को दिया जाएगा। ठीक है, तो आपने ये देख लिया है। यह प्रणाली श्रम विभाजन के सिद्धांत पर आधारित है। तो आपने देखा है श्रम विभाजन, हमने विभाजन ही तो यहाँ पे किया है। यहाँ देखिए आप, ये देखिए, प्रत्येक कर्मचारी कार्य की जांच स्वतंत्र रूप से दूसरे कर्मचारी द्वारा की जा सके और इस प्रकार विभाजित किया जाता है। तो हमने क्या काम किया, कर्मचारियों में विभाजित किया है। तो आपने देखा है कि श्रम विभाजन के सिद्धांत पर आधारित है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। एक एग्जाम्पल से अगर आप बात समझे, भी मैंने आपको एग्जाम्पल वहाँ दिया है कि एक व्यक्ति ए था, एक बी था। आप ये एग्जाम्पल भी देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, मैंने लिखा है यहाँ पे। शिक्षा संस्थाओं में एक क्लर्क केवल वाणिज्य के विद्यार्थियों की फ़ीस ले और दूसरा केवल साइंस के विद्यार्थियों की फ़ीस ले, तीसरा केवल कला विद्यार्थियों की फ़ीस ले और इन क्लर्कों द्वारा ली गई फ़ीस की पोस्टिंग कोई अन्य क्लर्क करे तथा अन्य कोई क्लर्क इस पैसे को बैंक में जमा कराए। तो देखिए, आपने सारा काम एक व्यक्ति से नहीं कराया, अलग अलग व्यक्ति से कराया है। यदि किसी कर्मचारी कार्य में शुद्धि रह जाती है अथवा कोई कर्मचारी छल कपट करता है तो जांचने वाला कर्मचारी तुरंत उसका पता लगा लेगा कि किस व्यक्ति ने किया है। मगर हमने कार्य डिवाइड कर दिया तो आसानी से हम पता लगा सकते हैं कि ये कार्य ए को सौंपा गया था, ए ही इसका जिम्मेदार है। तो एग्जाम्पल आपने देख लिया है कि कोई फ़ीस कलेक्ट करनी है हमें, एक व्यक्ति केवल जो कॉमर्स वाले स्टूडेंट है उनकी फ़ीस ले, दूसरा साइंस वाले बच्चों की फ़ीस ले, तीसरा आर्ट्स वाले बच्चों की फ़ीस ले और फिर इनसे फ़ीस लेके अन्य व्यक्ति पोस्टिंग करे और फिर कोई अन्य व्यक्ति बैंक में पैसे जमा कराए। तो यहाँ पे कितने व्यक्ति हो गए, एक ये व्यक्ति हो गया, दूसरा, तीन, चार और ये पांच व्यक्ति हो गए हैं। तो पांचों व्यक्ति की जिम्मेदारी फिर अलग अलग हम डिसाइड कर देंगे कि भाई वाणिज्य वालों के में कहीं त्रुटि पाई जाती है तो केवल ये जिम्मेदार होगा, साइंस वाले स्टूडेंट जो क्लर्क है उसमें कोई त्रुटि पाई जाती है तो ये जिम्मेदार होगा। तो हमने देखा है इसमें हम कार्य का विभाजन कर रहे हैं, तो इससे हमें आसानी से पता लग जाएगा कि किस व्यक्ति ने गलती की थी। तो आप ये समझ ही गए हैं। इस प्रकार आंतरिक निरीक्षण प्रणाली के अंतर्गत समस्त व्यवहारों की जांच भी साथ साथ होती रहती है, जिसका लाभ यह है कि जब दो तीन कर्मचारी आपस में मिल ना जाए तब तक कपट की संभावना नहीं रहती। आपने देखा है, अगर इन्हें इस एग्जाम्पल में आप देखेंगे, अगर इन्हें कोई कपट करना होगा तो इन्हें एक साथ मिलना होगा सबको, क्योंकि फाइनल अमाउंट जो ये क्लर्क है इसको बैंक में पैसे जमा करना है। ठीक है, कोई अमाउंट है पच्चीस हज़ार रुपये सपोज कर लो, ये है, इन सबसे ना अलग अलग लेनी है। तो जब तक ये आपस में सारे ना मिल जाए तब तक ये फ्रॉड नहीं कर पाएंगे।
ठीक है, तो ये तो आपने देख ही लिया है। चलिए नेक्स्ट समझते हैं। यद्यपि इस प्रणाली द्वारा छल कपटों को पूर्णतः रोका तो नहीं जा सकता, परंतु यह प्रणाली छल कपटों की संभावना को कम अवश्य कर देती है। आंतरिक निरीक्षण प्रणाली को आंतरिक जांच भी कहा जाता है। तो आपने ये देखा है, दो डेफिनेशन यहाँ पे डाली गई है, आप इसको देख सकते हैं। डी पोला के अनुसार आंतरिक निरीक्षण का अभिप्राय कर्मचारी द्वारा किए जाने वाले लगातार आंतरिक निरीक्षण से है, जिसके द्वारा एक व्यक्ति का कार्य स्वतंत्रतापूर्वक स्टाफ के अन्य सदस्यों द्वारा किया जाता है। तो वही बात जो हमने समझे वही उन्होंने डेफिनेशन में लिखी है। चलिए तो इसको विशेषता हम देख लेते हैं कि आंतरिक निरीक्षण की क्या विशेषता है, क्या फीचर्स हैं, तो पढ़ते हैं। बहुत सिंपल सिंपल से फीचर्स हैं, आप इनको खुद भी पढ़ सकते हैं। फिर भी जहाँ जहाँ आपको लगे कि इसमें कुछ समझने की बात है तो मुझे आप कमेंट बॉक्स में बताना, मैं नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस कर दूंगा आपको। और ये पीडीएफ मैं टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दूंगा, वहाँ जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत सारे जो एस्पिरेंट हैं वे पूछ रहे थे कि ये पीडीएफ कहाँ मिलेगी, तो टेलीग्राम में मैं अपलोड करता हूँ, वहाँ जाके आप देख सकते हैं इसको। और टेलीग्राम का लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वीडियो के, या हमारे चैनल के अबाउट सेक्शन में जाएंगे तो वहाँ पर भी टेलीग्राम का लिंक हमने दिया है। Concept King सी के आप सर्च करेंगे टेलीग्राम में तब भी सर्च करने में आ जाएगा वो। तो चलिए देखते हैं एक कुशल आंतरिक निरीक्षण प्रणाली की क्या विशेषताएं हैं। तो आपने देखा है, एक कुशल आंतरिक निरीक्षण प्रणाली में छल कपट एवं त्रुटियों को रोकने के दृष्टिकोण से निम्नलिखित विशेषताएं होनी चाहिए। तो एक तो सामान्य विशेषताएं हैं, तो आप देख सकते हैं कि सामान्य विशेषता क्या-क्या होनी चाहिए। सभी कर्मचारियों में कार्य का वितरण इस प्रकार होना चाहिए कि उनके कर्तव्य, दायित्व तथा अधिकार स्पष्ट और सुनिश्चित हो जाएं, ताकि आपसे हस्तक्षेप की गुंजाइश न रह सके। आपने देखा है, हमने समझा कि आंतरिक निरीक्षण में कार्य क्या करते हैं, कर्मचारियों में विभाजित करते हैं ताकि एक दूसरे के कार्य की जांच तीसरा व्यक्ति कर सके। तो उसमें क्या कि उनके कर्तव्य, दायित्व और अधिकार स्पष्ट और सुनिश्चित हो जाए ताकि आपसे हस्तक्षेप की गुंजाइश न रह जाए। तो एक फीचर्स आपने ये देखा है। कार्य विभाजन इस प्रकार करना चाहिए कि एक ही कर्मचारी किसी लेन देन को शुरू से अंत तक अकेला ना लिख सके। कहने का मतलब यह है कि एक ही व्यक्ति को सारा कार्य नहीं सौंपा जाना चाहिए, हिस्सों में अलग-अलग व्यक्तियों को डिवाइड करके दिया जाना चाहिए। तो ये आपने विशेषता इसकी देखी है। तीसरा पढ़ते हैं, यथासंभव एक कर्मचारी को एक ही प्रकार का कार्य दिया जाए। यह कार्य की कुशलता तथा विशिष्टीकरण की दृष्टि से महत्वपूर्ण होता है। ये आपने देखा है।
किसी एक कर्मचारी को कई वर्षों तक एक ही कार्य पर नहीं लगाना चाहिए, यह विशेषता या लक्षण है, ठीक है। और कार्य में परिवर्तन करना आवश्यक होना चाहिए, किंतु कार्य परिवर्तन कर्मचारियों को पहले से सूचित किए बिना अचानक किया जाए। अगर आपको कार्य परिवर्तन करना है, सपोज कीजिए कि ए को कोई कार्य सौंपा है और बी को भी कोई कार्य सौंपा है, अगर आपको उनके कार्य को परिवर्तन करना है तो अचानक परिवर्तन किया जाना चाहिए, इनको सूचना देने की आवश्यकता नहीं है आपको। तो आपने देखा है, ये पॉइंट आप समझ ही गए हैं। नेक्स्ट पॉइंट को पढ़ते हैं। आंतरिक नियंत्रण की व्यवस्था ऐसी होनी चाहिए कि एक कर्मचारी का कार्य स्वतः ही दूसरे कर्मचारी द्वारा जांचा जा सके। तो आपने ये पॉइंट देखा है, समझ सकते हैं इसको, ये पढ़ सकते हैं आप, सेवेंथ पॉइंट आप पढ़ सकते हैं। और ये सेल्फ बैलेंसिंग सिस्टम का प्रयोग होना चाहिए, इसकी कार्य व्यवस्था का उत्तरदायित्व किसी उत्तरदायी अधिकारी के हाथ में होना चाहिए। तो सेल्फ बैलेंसिंग सिस्टम होना चाहिए इसमें, ये आपने देखा है। और लेखा करने में श्रम बचत यंत्रों का प्रयोग किया जाना चाहिए। Cash register, calculating machinery, time recording, तो इन सब मशीनों का प्रयोग करना चाहिए। आप कमेंट बॉक्स में जाके बताना कि श्रम बचाने वाले यंत्र कौन-कौन से होते हैं, ठीक है। तो चलिए ये आप पढ़ सकते हैं। तो सामान्य आपने विशेषता देख ही ली है, तो विशेष कार्यों संबंधित विशेषता को एक बार देख सकते हैं। डाक खोलने का कार्य एक उत्तरदायी कर्मचारी को सौंपा जा, सौंपना चाहिए। सभी आवश्यक पत्र, रजिस्ट्री तथा मनी ऑर्डर आदि रजिस्टर में सही प्रकार से चढ़ाने के पश्चात संबंधित व्यक्ति को सौंपने चाहिए। रोकड़ जो प्राप्त हो उसी दिन बैंक में जमा कर देनी चाहिए। तो आपको ये आप पढ़ सकते हैं, इसमें कुछ समझाने वाली बात नहीं है, सामान्य विशेषता आपने देख ही ली है, ठीक है। तो आप ये पॉइंट आराम से पढ़ सकते हैं, बहुत सिंपल सिंपल से पॉइंट है, पाँच सात, बहुत ही छोटा चैप्टर है। इसके बाद जितने भी चैप्टर हैं बहुत ही छोटे छोटे से हैं, ठीक है, आप ये पढ़ सकते हैं। ये थोड़ा मैंने एक पॉइंट डाला है यहाँ पे कि आंतरिक निरीक्षण के संबंध में अंकेक्षण की स्थिति क्या होती है। ऑडिटर की हमें स्थिति चेक करनी है कि इंटरनल जो हम चेक करते हैं उसमें ऑडिटर की स्थिति क्या है। तो पढ़ते हैं एक बार ये। यह बात पूर्णतः सत्य है कि आंतरिक निरीक्षण की व्यवस्थित प्रणाली अंकेक्षण के कार्य को सरल एवं सुगम बना सकती है, परंतु आंतरिक निरीक्षण प्रणाली अव्यवस्थित होने पर अंकेक्षक को धोखा दे सकती है, ठीक है। तो आपने देखा कि कभी इंटरनल हमने कोई चेक किया है तो ऑडिटर के लिए सहायक तो है कि सरल हो जाएगा उसको चीज़ों को पकड़ना अगर कहीं त्रुटियाँ हैं, लेकिन अगर अव्यवस्थित तरीके से इंटरनल प्रणाली है तो अंकेक्षण को धोखा दे सकते हैं, मतलब अंकेक्षण उसको पकड़ ही नहीं पाएगा। तो आपने पॉइंट देखा है कि स्थिति क्या है। कुल मिला के इस जो ये वाला पॉइंट जो लिखा है इसमें हमें ये बताना है कि जो आंतरिक निरीक्षण है उसमें वो अंकेक्षण के लिए फ़ायदेमंद रहेगी, बेनिफिट रहेगा उससे, या अंकेक्षण को कुछ नुकसान होगा, लॉस होगा। तो ये सारा पॉइंट हमें इसमें पढ़ना है। तो कुछ टिप्पणी इसमें लिखी हुई है।
वस्तुतः आंतरिक निरीक्षण प्रणाली से अंकेक्षण का कार्य कम तो हो सकता है, परंतु उसका उत्तरदायित्व किसी भी प्रकार कम नहीं हो सकता। ये इंपॉर्टेंट लाइन है कि आंतरिक निरीक्षण प्रणाली में अगर उन्होंने आंतरिक निरीक्षण कर लिया तो ऑडिटर का उत्तरदायित्व किसी प्रकार से कम नहीं होगा। कि अगर ऑडिटर ने अकाउंट्स चेक करे, अगर कहीं त्रुटि रह जाती है तो जिम्मेदारी वही ठहरा जाएगा क्योंकि फाइनल ऑडिट वही कर रहा है, उसका उत्तरदायित्व किसी प्रकार से कम नहीं होगा। ऑडिटर यह नहीं कह सकता कि भाई आपने इंटरनल चेक कर लिया था, इसमें मेरी कोई गलती नहीं है, है ना। तो ये ये नहीं होगा। तो आपने ये देख लिया है। अंकेक्षक की नियुक्ति लेखों की सत्यता एवं औचित्यता प्रमाणित करने के लिए की जाती है। तो आपने ये देखा है, हमने डिटेल से समझ ही लिया था अंकेक्षण क्यों नियुक्त करते हैं। तो आपको पता है कि सत्यता और औचित्यता प्रमाणित करने के लिए ऑडिटर की नियुक्ति की जाती है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। यदि वह आंतरिक निरीक्षण प्रणाली पर विश्वास करते हुए अपना जांच कार्य विस्तार से नहीं करता और हिसाब किताब को सत्य प्रमाणित कर देता है, तो बाद में अशुद्धियों एवं छलकपटों का पता चलने पर वह अपने बचाव में यह तर्क प्रस्तुत नहीं कर सकता कि उसने आंतरिक निरीक्षण प्रणाली का सहारा लिया था। देखो, मैंने भी आपको बताया कि भाई इंटरनल अगर चेक कंपनी के कर्मचारियों ने किया, संस्था के कर्मचारियों ने किया, तो ऑडिटर इस बात से वो बच नहीं सकता कि कि कहीं अगर त्रुटि है तो उसकी जिम्मेदारी नहीं है, क्योंकि फाइनल ऑडिट करने का कार्य है तो ऑडिटर का है और उसकी पूरी जिम्मेदारी है, वह बच नहीं सकता अपनी जिम्मेदारी से। तो यहीं पर ये चीज़ लिखी हुई है कि यदि वह आंतरिक निरीक्षण प्रणाली पर विश्वास करता है, ठीक है, और उसने पाया कि भाई इंटरनल चेक तो हो गया कंपनी में और यह पूर्णतः सत्य है, उसने चेक करेंगे, इंटरनल चेक करे सत्य, लेकिन बाद में पता लगा इसमें अशुद्धियाँ छल कपट हैं, फिर वह यह तर्क प्रस्तुत नहीं कर सकता कि उसने आंतरिक निरीक्षण प्रणाली का सहारा लिया था। भाई फाइनल जिम्मेदारी तो उसी की व्यक्ति की है ना, भाई फाइनल ऑडिट आप करो, आंतरिक निरीक्षण प्रणाली कोई ऑडिट थोड़ी है। आंतरिक निरीक्षण आप देखते हैं, निरीक्षण है, निरीक्षण कर रहे हैं भाई कहीं गलती तो नहीं है, लेकिन फाइनल तो जिम्मेदारी ऑडिटर की है ना कि ऑडिटर को अच्छे से अपनी जिम्मेदारी का निर्वाह करना चाहिए। तो आपने देखा कि वह बच नहीं सकता इस चीज़ से कि भाई आपने इंटरनल चेक तो कर लिया है, अब मेरी क्या जिम्मेदारी है। तो आपने देखा। अतः अंकेक्षक को आवश्यक उचित सावधानी, चतुराई, बुद्धिमत्ता तथा कुशलता से ही अंकेक्षण कार्य करना चाहिए। ठीक है, इंटरनल चेक हुआ है वो उसका उसे बेनिफिट मिल जाएगा, लेकिन वह इस चीज़ से नहीं बच पाएगा कि इंटरनल चेक हो गया कि अब मेरी जिम्मेदारी कम हो गई है। तो आपने पॉइंट देखा है, ये आप पढ़ सकते हैं यहाँ पे। अंकेक्षण को सर्वप्रथम यह पता करना चाहिए कि उसे जिस संस्था की लेखा पुस्तकों का अंकेक्षण करना है उस संस्था में आंतरिक निरीक्षण प्रणाली अपनाई गई है या नहीं। यदि आंतरिक निरीक्षण प्रणाली को अपनाया गया है तो अपने नियोक्ता से एक लिखित विवरण प्राप्त करना चाहिए जिसमें प्रचलित आंतरिक निरीक्षण प्रणाली का उल्लेख हो।
ठीक है, तो आपने ये देखा है और बाकी आप ये पढ़ सकते हैं, इसमें कुछ ज़्यादा नहीं है। इसका सार ये है इस पॉइंट्स का, ये आपने देखा है जो ये पॉइंट लिखा है, आंतरिक निरीक्षण के संबंध में अंकेक्षण की स्थिति, मतलब ऑडिटर की क्या स्थिति है इस संबंध में इंटरनल चेक में। तो इसका सार ये है केवल कि अगर इंटरनल चेक हो गया है तो ऑडिटर अपनी इस जिम्मेदारी से नहीं बच सकता कि इंटरनल चेक हो गया है और इसमें अगर त्रुटि पाई जाती है तो मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं है। ठीक है, इस चीज़ से नहीं बच सकता, उसको फाइनल ऑडिट वही करता है तो जिम्मेदारी पूर्णतः उसकी बनती है। ठीक है, तो चलिए आगे देखते हैं। आंतरिक निरीक्षण के क्या लाभ हैं, उनको दो तीन पॉइंट्स मैंने यहाँ लिखे हैं, आप पढ़ सकते हैं। कर्मचारियों को इस बात का नैतिक भय रहता है कि उनके कार्य की जांच दूसरे व्यक्ति द्वारा की जाएगी, अतः संस्था के सभी कर्मचारी अपना कार्य सावधानी पूर्वक करेंगे। तो ये तो इसका बेनिफिट होता ही है। हमने जब इसको समझा था तो वहाँ भी देखा था कि कर्मचारियों में विभाजित किया जाता है कार्य को। त्रुटियाँ एवं कपट होने की संभावना बहुत ही कम हो जाती है। यदि कोई त्रुटि या कपट कभी हो भी जाए तो उसको तुरंत पता लग जाता है। आपने ये देखा है। कर्मचारियों की कार्य क्षमता में वृद्धि हो जाती है। कर्मचारियों की वे सजग रूप से कार्य करेंगे, अगर पता लग जाए कि सभी व्यक्तियों कार्य की जांच की जा सकती है और कोई भी कर सकता है, तो सब चौकन्ने होकर सजग होकर कार्य करेंगे तो उनकी एफिशिएंसी बढ़ जाएगी। आप भी जब स्टडी करते हैं और हमारे पेरेंट्स कहते हैं कि आज हम इसको चेक करेंगे, आज इन्होंने सुबह शाम तक कितनी स्टडी की और टेस्ट लेंगे शाम को, चेक करेंगे, तो हम पूरे दिन फिर सजग होकर पढ़ाई करते हैं, चौकन्ने होकर कि कहीं यहाँ से ना पूछ लें, यहाँ से ना पूछ लें। तो आपने देखा है तीसरा पॉइंट समझिए, फाइनल अकाउंट शीघ्र तैयार हो जाते हैं, ये आपने पॉइंट देख लिया है। बहुत सिंपल सिंपल से पॉइंट यहाँ पे लिखे हैं। ठीक है, ये पॉइंट आप पढ़ सकते हैं, बहुत ही सिंपल पॉइंट है, पाँच और सिक्स। आप इस पीडीएफ को मुश्किल से पाँच दस मिनट में पूरी पीडीएफ पढ़ दोगे। आप इसको पढ़ लेंगे तो पूरा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। इसमें चौदह चैप्टर है, ऑडिटिंग ज़्यादा बड़ा चैप्टर भी नहीं है। इसमें से अगर पाँच सात क्वेश्चन आपके बन गए तो अच्छी पकड़ आपकी इसके पर हो ही जाएगी फिर। तो चलिए इसके हानि देख लेते हैं, डिसएडवांटेजेस क्या है इसकी। आंतरिक निरीक्षण प्रणाली में अधिक कर्मचारियों एवं स्टेशनरी की आवश्यकता पड़ती है, अतः यह अधिक खर्चीली प्रणाली है। देखो आप एक चीज़ ध्यान रखना है, अगर कुछ भी चीज़ है, कोई भी चीज़ हो दुनिया की, उसमें अगर आपको एडवांटेजेस मिलता है तो कुछ ना कुछ आपको डिसएडवांटेजेस भी मिलेगा, चाहे एक या दो ही मिले। तो ये ध्यान रखना है। अगर व्यक्ति भी, अगर कोई आप देखोगे, अगर कोई एक व्यक्ति है, अगर आप कहो कि ये व्यक्ति अच्छा है या बुरा है, तो दोस्तों ध्यान रखना कि व्यक्ति अच्छा या बुरा नहीं होता, व्यक्ति अच्छा और बुरा होता है। उसमें अच्छाई की ये विशेषता हो सकती है, कुछ पॉइंट्स हो सकते हैं, और बुराई के भी कुछ पॉइंट्स हो सकते हैं।
फ़र्क होता है रेशो का, कि इसमें अच्छाई के रेशो कितना है। सपोज कीजिए हम सौ मान लें कि सब इसका रेशो सत्तर है अच्छाई का और बुराई का रेशो तीस है, तो रेशो का फ़र्क पड़ता है, ठीक है। तो ऐसे ही आपने ये जो प्रणाली देखी है तो उसके कुछ बेनिफिट है, कुछ इसके लॉस है, क्या इसके हानियाँ क्या नुकसान है वो आपने देख सकते हैं यहाँ पे। कोई भी चीज़ बिल्कुल ही पूर्णतः अच्छी नहीं होती है और पूर्णतः नामक कोई शब्द दोस्तों संभवतः होता भी नहीं कि हर चीज़ परफेक्ट सौ परसेंट नहीं होती है। तो आपने इसकी कुछ ना कुछ हानि ज़रूर होगी। तो आप पढ़ सकते हैं कि आंतरिक निरीक्षण प्रणाली में अधिक कर्मचारियों एवं स्टेशनरी की आवश्यकता पड़ती है, अतः यह अधिक खर्चीली प्रणाली है। कुछ ना कुछ पॉइंट्स दोस्तों लिख ही सकते हैं। छोटे व्यवसाय में कम लेन देन होने के कारण यह प्रणाली अनावश्यक एवं अनुपयोगी है। छोटे व्यवसाय है वहाँ इंटरनल चेक कौन करेगा बार बार, अनावश्यक है। तो आपने ये देखा है। तीसरा पॉइंट और देख सकते हैं हम, आंतरिक निरीक्षण प्रणाली अपनाए जाने पर अंकेक्षण परीक्षण जांच के आधार पर अपना अंकेक्षण कार्य समाप्त कर देते हैं, जिससे अंकेक्षण कार्य संतोषजनक नहीं होता। तो आपने ये आराम से चेक किया है। फर्स्ट हमने चेक कंप्लीट कर लिया है। देखिए आपने यहाँ पर जब हमने स्टार्ट की थी तो आंतरिक निरीक्षण को हमने अच्छे से समझाया कि आंतरिक निरीक्षण क्या होता है। अब हम समझते हैं आंतरिक अंकेक्षण को और फिर उसके बाद आंतरिक नियंत्रण को। तो चलिए आंतरिक अंकेक्षण को देखते हैं। बहुत ही सिंपल सिंपल सी चीज़ इसमें लिखी हुई है। ये देखिए आंतरिक अंकेक्षण क्या है। देखिए इसमें इंटरनल बात की गई है, इंटरनल तीनों है, आंतरिक निरीक्षण, अंकेक्षण और आंतरिक नियंत्रण। तो इंटरनल आंतरिक मतलब संस्था के अंदर की बात चलेगी तीनों पॉइंट्स में। एक्सटर्नल होती है बाहरी, संस्था के बाहर की चीज़ें चलेंगी। तो आंतरिक, जहाँ भी आंतरिक आ जाए तो संस्था के कर्मचारी करेंगे, संस्था के कर्मचारियों के मध्य बंटवारा होगा, संस्था के कर्मचारी नियंत्रण करेंगे, सब कुछ यही है। बहुत ही सिंपल सी बात इसमें लिखी हुई है। आप यहाँ पे पढ़ेंगे तो आप समझ जाएंगे। एक संस्था के हिसाब किताब की समय समय पर इसके वेतन प्राप्त कर्मचारियों द्वारा की गई जांच आंतरिक अंकेक्षण कहलाती है। ठीक है, तो आपने समझ ही गए हैं कि कोई संस्था है उसके स्टाफ, स्टाफ के जो कर्मचारी हैं, जो स्टाफ में कर्मचारी हैं उनके द्वारा अगर जांच की जाएगी तो उसको आंतरिक अंकेक्षण बोलते हैं। ये देखिए लिखा है यहाँ पे। इस प्रकार आंतरिक अंकेक्षण से तात्पर्य एक ऐसे अंकेक्षण से है जिसमें व्यवसाय के लेखों की जांच एक ऐसे व्यक्ति व उसके स्टाफ द्वारा की जाती है जो स्वयं उस व्यवसाय की सेवा में नियुक्त हो। तो ध्यान रखना है जो स्टाफ होगा वो उसी मतलब उसमें काम करता होगा, उसमें सैलरी पाता होगा, तो वही व्यक्ति करेगा। ध्यान रखना कोई संस्था है उसका कोई स्टाफ का व्यक्ति ही लेखों की जांच करेगा तो उसको आंतरिक अंकेक्षण बोलते हैं, कोई अन्य व्यक्ति नहीं करेगा।
ठीक है, इस प्रकार के अंकेक्षण उस संस्था में अंकेक्षण के रूप में कार्य न करके एक लेखपाल के रूप में कार्य करता है, अकाउंटेंट के रूप में कार्य करते हैं। आपने देखा है कुछ संस्थाओं का संगठन इस प्रकार होता है कि वह अन्य कर्मचारियों की तरह अपने यहाँ अंकेक्षकों की भी नियुक्ति करते हैं। इसका कारण प्राय यह होता है कि ऐसी संस्था हिसाब किताब की गड़बड़ी तथा छल कपट को रोकने के लिए अंकेक्षण कर्मचारियों की आवश्यकता समझती है। ये अंकेक्षण संस्था के स्थायी कर्मचारी होते हैं तथा अन्य कर्मचारियों के बाद इनका वेतन मिलता है। तो आपने देखा है कि बहुत सारी संस्था क्या करते हैं, अपने कर्मचारियों की तरह अपने यहाँ ऑडिटर की नियुक्ति भी कर लेती है। ठीक है, इसका कारण प्राय यह होता है कि वह संस्था की जो गड़बड़ी हो रही है उनकी बुक्स अकाउंट में छल कपट हो रहा है कि उनको रोकने के लिए वैसा करते हैं। तो आपने पॉइंट देखा है। ठीक है, ये अंकेक्षण संस्था के स्थायी कर्मचारी होते हैं तथा अन्य कर्मचारियों के भांति इनको वेतन मिलता है। ये अपनी ही संस्था का ही अंकेक्षण करते हैं और कभी-कभी सार्वजनिक रूप से अंकेक्षण का कार्य नहीं करते। ठीक है, तो कभी भी ये ध्यान रखना, कभी भी ये संस्था के ही अंकेक्षण करेंगे, वे किसी भी सार्वजनिक रूप से संस्था का अंकेक्षण नहीं करेंगे, ये आपको ध्यान रखने वाला पॉइंट। ये अपनी रिपोर्ट भी नहीं देते हैं। इस प्रकार के अंकेक्षण का मुख्य उद्देश्य नियंत्रण को प्रभावशाली बनाना होता है। तो ये कभी भी सार्वजनिक रूप से अंकेक्षण का कार्य नहीं करते हैं, ये आपको पॉइंट ध्यान रखना है। ये पॉइंट ध्यान रखना है कि ये ये अपनी संस्था का ही अंकेक्षण करते हैं। आपको पूछ सकता है कि इंटरनल जो ऑडिट होता है कि वे बाहरी संस्था का भी अंकेक्षण कर सकते हैं, तो वो पॉइंट गलत हो जाएगा। ठीक है, ये क्वेश्चन केवल इन्हीं एमसी इनसे बनेंगे, कहीं से भी कुछ भी पूछ सकता है, तो आप बता सकते हैं कि नहीं ये केवल अपनी संस्था ही करेंगे। ठीक है, वो पूछ सकता है कि वे सार्वजनिक रूप से भी अंकेक्षण का कार्य कर सकते हैं, तो पॉइंट गलत हो जाएगा, नहीं वे कभी भी सार्वजनिक रूप से अंकेक्षण का कार्य नहीं करेंगे। ठीक है, तीसरा क्वेश्चन बन सकता है कि आंतरिक अंकेक्षण अपनी रिपोर्ट सौंपते हैं, तो ये अपनी रिपोर्ट भी नहीं देते हैं, तो ये ध्यान रखना है आपको। तो क्वेश्चन इस तरह से फ्रेम होते हैं, आप ध्यान रखना कि जहाँ जहाँ की पॉइंट होता है वहाँ से वे क्वेश्चन फ्रेम कर देते हैं। आप इस पीडीएफ को खुद से अगर एक, एक या दो बार पढ़ेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा इसमें। ठीक है, आप पढ़ सकते हैं इसको। आपने सब देखा है। यहाँ पे एक चीज़ देख सकते हैं, मैंने एक चीज़ हाईलाइट की है। कंपनी अधिनियम 2013 के द्वारा ऐसी निजी कंपनियाँ जिनका वार्षिक कारोबार 200 करोड़ से अधिक है अथवा 100 करोड़ से अधिक के ऋण बकाया चल रहे हैं को आंतरिक अंकेक्षण की नियुक्ति अनिवार्य रूप से करनी होगी। तो आपने देखा कि कंपनी एक्ट 2013 के अनुसार ये तर ये शर्तें हैं, इनको आंतरिक अंकेक्षण 100% नियुक्त करना होगा, तो अनिवार्य है। तो आपने देखा है क्या क्वालिफिकेशन होती है आंतरिक अंकेक्षण की, ये आप पढ़ सकते हैं कि आंतरिक अंकेक्षण की नियुक्ति के लिए कंपनी अधिनियम में कोई योग्यता निर्धारित नहीं की गई है, क्योंकि आंतरिक अंकेक्षण वैधानिक व्यवस्था के अंतर्गत नहीं चलता है।
अपितु इसका प्रावधान संस्था की आंतरिक स्थिति तथा प्रबंध के निर्णय पर निर्भर करता है। जो मैनेजमेंट है उसके डिसीजन पर निर्भर करता है पूरी तरह से। अतः आंतरिक अंकेक्षण बनने के लिए उसको चार्टर्ड अकाउंटेंट या कॉस्ट अकाउंटेंट होना अनिवार्य नहीं है। हालांकि बहुत सी संस्थाएं चार्टर्ड अकाउंटेंट या कॉस्ट अकाउंटेंट जैसे योग्यता प्राप्त व्यक्ति को ही आंतरिक अंकेक्षक नियुक्त करती है। तो आपने ये देख लिया है कि कोई लीगल बाइंडिंग नहीं है कि यानी उसको सीए ही होना चाहिए, लेकिन जो संस्था है वो ज़्यादातर आपको चार्टर्ड अकाउंटेंट या कॉस्ट अकाउंटेंट जैसे योग्यता प्राप्त व्यक्ति को ही इंटरनल ऑडिटर के पद पर नियुक्त करती है। तो आपने ये देखा है, इसको समझ ही गए हैं आप, इसको पढ़ सकते हैं। ये यहाँ देखिए, आंतरिक अंकेक्षण के रूप में ऐसे कर्मचारी को नियुक्त किया जाता है जो लेखा पुस्तकों से संबंधित नहीं होते, परंतु लेखांकन एवं अंकेक्षण में निपुण व ईमानदार होते हैं। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि वे भाई आपके खाते तैयार नहीं करेंगे, आपको लेखा पुस्तकें तैयार नहीं करेंगे वे, लेकिन वे लेखांकन और ऑडिट करने में माहिर होते हैं। तो आपको ये ध्यान रखना है। उनको नियुक्ति आपने देख लिया, हटाना देखते हैं इनको, रिमूवल कैसे करते हैं। आंतरिक अंकेक्षण की नियुक्ति संस्था के उच्च अधिकारी या मैनेजमेंट द्वारा की जाती है एवं इसे प्रबंध द्वारा ही हटाया जा सकता है। तो आपने देखा भाई किसी भी संस्था में जो कर्मचारी होते हैं और जो ऑडिटर वगैरह होते हैं इंटरनल, उनकी नियुक्ति जो मैनेजमेंट होता है वही करता है और वही उनको हटाएगा। ठीक है, बोर्ड की मीटिंग होगी, हालांकि ऐसे नहीं है एकदम कोई एक ही व्यक्ति हटा देगा। ठीक है, तो आपने ये देखा है, तो आपने दो चीज़ समझ ली है, आंतरिक अंकेक्षण, आंतरिक चेक आपने देखा इंटरनल चेक, और ये देखते हैं लास्ट वाला पॉइंट आंतरिक नियंत्रण। ठीक है, ये देखिए आप, व्यवसाय के प्रत्येक आंतरिक पहलू को योजनाबद्ध तरीके से नियंत्रित करने को आंतरिक नियंत्रण कहते हैं। देखिए आप पहली लाइन पढ़ते ही समझ चुके हैं, मैंने बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में दोस्तों ये पीडीएफ तैयार की है, तभी इतना टाइम लग रहा है वीडियो लाने में। हालांकि अब आगे कुछ दिनों में फिर रेगुलर बेसिस पे वीडियो डलेगी, क्योंकि अभी तकनीकी दिक्कतों का भी सामना थोड़ा सो करना पड़ रहा है, क्योंकि अभी आपको पता है कि यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया है तो बहुत सारी टेक्निकल इशू मेरे सामने आ रही है, तो उनको भी सोल्व करना है और आपकी कंटेंट भी तैयार करना है, तो उसमें थोड़ा टाइम लगता है। आप एक पीडीएफ बना के देख सकते हैं कि इसको तैयार करने में कितना टाइम लगता है, बहुत टाइम कंज्यूम होता है, इतना वीडियो बनाने में टाइम नहीं लगता इतना पीडीएफ को क्रिएट करने में टाइम लगता है। तो चलिए वीडियो फिर से स्टार्ट करते हैं। आंतरिक नियंत्रण, व्यवसाय के प्रत्येक आंतरिक पहलू को योजनाबद्ध तरीके से नियंत्रित करने को आंतरिक नियंत्रण कहते हैं।
अन्य शब्दों में आंतरिक नियंत्रण का अर्थ नियंत्रण के उन संपूर्ण उपायों से है जो संस्था के प्रबंधकों द्वारा अपनाए जाते हैं ताकि व्यवसाय को उचित ढंग से एवं नियम अनुसार संचालित किया जा सके। तो नियंत्रण का मतलब कंट्रोल करना कि कुछ चीज़ें कहीं गलत तो नहीं हो रही है, उसको कंट्रोल करो। कोई कर्मचारी किस तरह से अकाउंट्स तैयार कर रहा है, गलत तो नहीं कर रहा, सही तो नहीं कर रहा, तो ये नियंत्रण संस्था पे हम करके रखते हैं, संस्था के जो कर्मचारी उन पर नियंत्रण करके रखते हैं, तो वही आंतरिक नियंत्रण होता है। आपने देखा है संस्था में गड़बड़ी, छल कपट एवं धोखाधड़ी कम से कम हो तथा लाभ की मात्रा अधिकतम हो, संपत्तियों की सुरक्षा की जा सके तथा जहाँ तक संभव हो लेखों में सत्यता, विश्वसनीयता प्रभावी रूप से दिख सके। तो आपने ये देखा पॉइंट, ये एक दो डेफिनेशन मैंने यहाँ पे डाली है, आप इस डेफिनेशन को पढ़ सकते हैं। इनको समझाने में कुछ ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। कहीं अगर दिक्कत आए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जाके बताना, वहाँ इसको देखेंगे। तो एक बार यहाँ हाईलाइट वाला पोर्शन पढ़ते हैं। आंतरिक नियंत्रण के अंतर्गत वे सभी क्रियाएं आती हैं जो किसी व्यवसाय को सुव्यवस्थित तरीके से संचालित करने के लिए, उसकी संपत्ति को सुरक्षित रखने के लिए तथा उसके लेखों को विश्वसनीय बनाने के लिए संस्था के प्रबंधकों द्वारा अपनाई जाती है। तो मैनेजमेंट इस चीज़ को अपनाता है। आंतरिक नियंत्रण में आंतरिक निरीक्षण तथा आंतरिक अंकेक्षण को भी सम्मिलित किया जाता है। एक की पॉइंट है, आंतरिक नियंत्रण में आंतरिक निरीक्षण तथा आंतरिक अंकेक्षण को भी सम्मिलित किया जाता है। आंतरिक निरीक्षण तथा आंतरिक अंकेक्षण दोनों आंतरिक नियंत्रण के भाग हैं। ठीक है, देखो अगर हम इसको समझने की कोशिश करें तो कुछ इस तरह से अगर हम एक गोला बनाएं, देखो ऐसे बनेगा ये। ये है आंतरिक आपका नियंत्रण, इंटरनल आईसी लिख देते हैं हम, ठीक है। तो इंटरनल कंट्रोल, तो इंटरनल ऑडिट और इंटरनल चेक ये दोनों इसके अंतर्गत आएंगे। तो इंटरनल कंट्रोल एक बड़ी टर्म है। आपने रीजनिंग में एक श्लोक का चैप्टर पढ़ा है ना, तो उसमें पढ़ते हैं कि सारे कुत्ते बिल्ली हैं, कुछ कुत्ते ऊँट हैं, तो इस तरह के यहाँ पे फिगर मैंने बनाया है। देखिए आप समझ सकते हैं कि जितने भी ये आंतरिक अंकेक्षण है वो सब आंतरिक नियंत्रण के अंतर्गत आएंगे। ये इसको लगा लेते हैं I T, internal audit I लगा लेते हैं इसको, इसको आई सी एच लिख देते हैं, क्योंकि कंट्रोल ये वाला कंट्रोल हो गया, ये वाला चेक हो गया। तो सारे इंटरनल ऑडिट इंटरनल कंट्रोल होते हैं, ऐसे सारे इंटरनल चेक सारे इंटरनल कंट्रोल होते हैं। तो आपको ध्यान रखना है कि जो आंतरिक नियंत्रण है ये बड़ी टर्म है, ठीक है। आंतरिक नियंत्रण के अंतर्गत ही ये इंटरनल ऑडिट और इंटरनल चेक आते हैं। तो एग्जाम में क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है कि इंटरनल ऑडिट के अंतर्गत इंटरनल चेक आता है, तो क्वेश्चन स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। तो आप ध्यान रखना है, इसको अच्छे से पढ़ना, तभी मैंने हाईलाइट यहाँ पे किया है, ठीक है। ये देखिए आप फिर पढ़ें, आंतरिक नियंत्रण में आंतरिक निरीक्षण तथा आंतरिक अंकेक्षण को भी सम्मिलित किया जाता है। तो आंतरिक नियंत्रण आपकी बड़ी टर्म होगी, आप गोला ऐसे बनाएंगे तो ये होगा, इसके अंतर्गत इंटरनल चेक को रखिए और इसके अंतर्गत इंटरनल ऑडिट को रखें। आंतरिक निरीक्षण तथा आंतरिक अंकेक्षण दोनों आंतरिक नियंत्रण के भाग हैं। तो आपने भाग ये देख लिए। चलिए आंतरिक नियंत्रण के आवश्यक तत्व क्या है, ये पढ़ सकते हैं। कुछ पॉइंट्स हैं, ज़्यादा इसमें कुछ बात नहीं है, आप पढ़ें। विभिन्न कर्मचारियों के बीच कार्य का विभाजन होना चाहिए, उनके कार्य करने की विधि का स्पष्टीकरण होना चाहिए, विभिन्न विभागों में आपसी संबंधों का स्पष्टीकरण होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हैं। कर्मचारियों द्वारा निष्पादित कार्य की जांच होनी चाहिए, भाई सारी चीज़ ठीक ढंग से तरीके से सब चीज़ होनी चाहिए। ये सारी कुछ बात इसमें लिखी हुई है, ठीक है। ये सारे पॉइंट्स आप देख सकते हैं। इसके उद्देश्य देख लेते हैं एक बार पाँच सात। आंतरिक नियंत्रण के उद्देश्य क्या हैं? निर्धारित प्रबंधकीय नीतियों के पालन करने की जांच करना, यह विश्वास दिलाना कि व्यवहार को सही लेखा किया गया है नहीं। पूरे ऑडिट में हम केवल यही चेक करते हैं कि लेखा ठीक किया गया है नहीं किया गया है, त्रुटि कहाँ है, कपट कहाँ है, छल कहाँ है, गबन कहाँ है, कोई मिथ्या व्यवहार तो नहीं लिखा गया है। तो ये सारी चीज़ें चेक करते हैं। तो ये सभी चीज़ घुमा फिरा के आपको देखने को मिलेगी इनके उद्देश्य में, फीचर्स में, लाभ में, हानि में। ये देखिए आप ये पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए पूरा हमने आज ये तीनों जो टर्म है, आंतरिक निरीक्षण, आंतरिक अंकेक्षण और आंतरिक नियंत्रण को समझने की कोशिश की है। अगर कहीं आपको दिक्कत ले तो मुझे बताना। अगर वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों प्लीज़ लाइक करना ज़रूर, लाइक ज़रूर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो अच्छी ना लगे तो दोस्तों डिसलाइक भी आप कर सकते हैं, हम सुधार करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और आपको पता है कि सुधार करते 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 हम एक दिन अच्छी वीडियो आपके सामने ज़रूर लेकर आएंगे। अगर इसमें कहीं त्रुटि रही है तो हमें बताना। तो हमने चार chapter first second third fourth को डिस्कस कर लिया है। अगली वीडियो में पहले हम इसके एमसीक्यू को सोल्व करेंगे और फिर नेक्स्ट चैप्टर को देखेंगे। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।